Hi guys, welcome back to our new video. इस वीडियो का बैकग्राउंड देख के आपको पता चल गया होगा कि हम बात करने वाले sony ZV-E10 and sony ZV-E10 Mark II के बारे में। ये भी बताऊंगा कि आपको नया कैमरा लेना है तो आपको sony ZV-E10 लेना चाहिए या ZV-E10 Mark II लेना चाहिए, और साथ ही ये बताऊंगा कि इन दो कैमरा में क्या डिफरेंस है और आपको कौन सा कैमरा लेना चाहिए। तो वीडियो को एंड तक देखना, और इससे पहले इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाई थी, अगर वो नहीं देखा तो आपको आई बटन में वो वीडियो मिल जाएगी। मेक श्योर उस वीडियो को पहले देख लो क्योंकि उसका पार्ट टू है, उसमें इसके डिटेल फीचर बताए ताकि आपको यहाँ पे जो कंक्लूजन है वो क्लियर हो जाए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहला डिफरेंस है लेंस के ऊपर। sony ZV-E10 के साथ जो बॉडी आती थी उसके साथ अटैच लेंस आता था, वो ये लेंस आता था जो कि स्पेशल फोटोग्राफी के लिए बनाया गया था। बट अभी जो लेंस आ रहा है वो ये लेंस आ रहा है जो कि वीडियोग्राफी के लिए इन्होंने इंप्रूव किया है। इसमें सेकंड अपग्रेड जो कि मेगापिक्सल के ऊपर, पहले इस पे आता था 24 मेगापिक्सल और अभी इसमें आपको दिया 26 मेगापिक्सल, यानी कि 2 मेगापिक्सल का फर्क है, इतना ज्यादा भी फर्क नहीं है। तो बढ़ते हैं आगे। थर्ड डिफरेंस जो है वो काफी बड़ा डिफरेंस कह सकते हैं क्योंकि पहले आते थे 425 ऑटो फोकस, अभी आ रहे 759 ऑटो फोकस। ऑलमोस्ट जो है आपके कैमरा का 90% जो एरिया कवर कर लेता है और सभी एरिया में आपको अच्छा ऑटो फोकस देखने को मिल जाएगा। बट मैंने ZV-E10 पुराना वाला भी यूज किया है, ऑटो फोकस इसका भी बहुत शार्प है और बहुत बढ़िया ऑटो फोकस करता है। वो वीडियो भी आप लोग जरूर से चेकआउट कर लेना, आई बटन पे आपको दिख रहा होगा। नेक्स्ट जो अपग्रेड है ये भी काफी बड़ा अपग्रेड है जो कि मुझे काफी पसंद आया, जो कि इसका बैटरी का। पहले जो sony ZV-E10 में आता था उसमें छोटी बैटरी डलती थी, अभी इसमें sony ZV-E10 Mark II में बड़ी बैटरी आ रही है जो कि सोनी के सभी फुल फ्रेम कैमरास में बैटरी से लगती हैं। बैटरी बड़ी है तो बैटरी बैकअप भी आपको ऑब्वियसली ज्यादा देखने को मिलेगा, जैसे कि इसमें 80 मिनट का बैटरी बैकअप है और इसमें 185 मिनट का बैटरी बैकअप आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट चीज ऑब्वियसली यार यहाँ पे बैटरी बड़ी दे दी तो कैमरा का साइज भी बड़ा होगा। देख सकते हो यहाँ पे sony ZV-E10 था उसका साइज स्मॉल है and sony ZV-E10 Mark II है वो देखने में थोड़ा थिक है। और ऑब्वियसली आप बैटरी बड़ी दी है तो यहाँ पे यार कुछ चीजें तो डिफरेंस होंगी ही। साइज बाय साइज यहाँ पे आपको मैंने इमेज और बॉडी डिटेल यहाँ पे लिख दिया, आप देख सकते हो। वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको देखने को मिल जाता है sony ZV-E10 Mark II में 4K 60 FPS तक का रिकॉर्डिंग, पहले वाले में आपको 4K 30 FPS ही मिलता था। बट यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि ये क्रॉप सेंसर कैमरा है और जब 4K 60 record करता है तो ये और ज्यादा क्रॉप हो जाता है। ये जो फीचर है ये है रील क्रिएटर के लिए जो शूट करते हैं वर्टिकल मोड में, क्योंकि यार बाकी कैमराज में क्या होता है वर्टिकल मोड में शूट तो करते हैं लेकिन वो हॉरिजॉन्टल में हमें कंप्यूटर में एडिट करना पड़ता है। तो यहाँ पे आप अगर आप वर्टिकल में शूट करोगे तो आपको वर्टिकल में ही आपको एक्सपोर्ट करके फुटेज देगा। बात करें सेंसर साइज की, दोनों में आपको क्रॉप सेंसर देखने को मिलता है, तो एज it is same ही है ये। अब बात करें कंक्लूजन की तो दोनों कैमरा में ज्यादा डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन छोटे छोटे जो डिफरेंस है वो काफी अच्छे इसमें अपग्रेड दिए गए हैं। अगर आप न्यू कैमरा बाई करना चाहते हो तो आपको sony ZV-E10 Mark II के उधर जाना चाहिए। बाकी अगर आपके पास sony ZV-E10 है तो यार आपको खुश होकर वो चलाना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी इसमें काफी फीचर है, दो तीन फीचर इसमें आपको अपग्रेड करके दे दिया गया है, जो आप ये कह सकते हो कि न्यू कैमरा ले रहा है उसके लिए काफी सही है।
अब एक और मेन पॉइंट ये आता है कि प्राइस रेंज, हमारा बजट। देखो यार, जब भी हम कैमरा बाइक करते हैं तो सबसे पहले हमारा बजट आता है, तो आपको पता ही है तो हमारा बजट कितना है, पॉकेट कितना अलाउ करती है, वो मेन चीज़ है। अभी मैं आपको यहाँ पे सिंपल सी बात बताऊँ, अगर मेरा बजट पचास हज़ार साठ हज़ार है, अगर मैं कंटेंट क्रिएटर बनना चाहता हूँ या यूट्यूबर या ब्लॉगर बनना चाहता हूँ तो मैं मैं sony ZV-E10 ही बाई करूंगा, क्योंकि यार मेरा बजट जो है सिक्सटी थाउजेंड के अंडर मुझे ये कैमरा मिल रहा है, जिसमें कि ऑलमोस्ट सभी फीचर है, सिर्फ फोर के सिक्सटी छोड़ के या फिर इनबिल्ट लट छोड़ के या बड़ी बैटरी छोड़ के। अब बड़ी बैटरी का तो यार सोल्यूशन जो है मैं एक एक्स्ट्रा बैटरी खरीद के भी कर सकता हूँ। इनबिल्ट लट की बात करें तो इसमें आपको लॉग फुटेज मिल जाता है जो दोनों में कॉमन है, काफ़ी फीचर दोनों में कॉमन है, तो इसलिए मैंने इसमें इंक्लूड नहीं करा। आप डिटेल में दोनों की वीडियो देख सकते हो, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। एंड ऑफ द एंड मैं आपको यही कहूंगा, अगर आप एज अ कंटेंट क्रिएटर हो ना तो आप ये कैमरा बाय करो। एक लाख से ऊपर ही ये कैमरा लॉन्च होने वाला है, ऐसे लीक्स आ रहे हैं, एक लाख से नीचे रहा तो तब भी फिर भी ठीक है। अब ये कैमरा किनको लेना चाहिए, जिनका बजट है वन लाख के अराउंड और जिसका सारा काम जो है कंटेंट क्रिएटर से रिलेटेड है और खुद के लिए शूट करना है, तो वो ये कैमरा ले सकता है। वन लाख के अराउंड बजट भी उसका, और इसमें आपको काफ़ी सारे ऐसे फीचर मिल जाएंगे जो आपको प्रोफेशनल कैमराज में मिलते हैं, यानी कि एक सेमी प्रोफेशनल कैमराज में आ जाता है, तो वो बंदा ये कैमरा ले सकता है। तो कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट में बताना, और किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए मुझे वो भी कमेंट में बताना, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई कर रहा हूँ। और ऐसी वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल पे ऐसे एजुकेशनल कंटेंट आते रहेंगे। And more information reel videos के लिए मुझे Instagram पे आप फॉलो कर सकते हो।